असलाम वालेकूम फ्रेंड्स आज मैं टीटी के मुतालिक मालूमात लेकर आई हूँ जिन लोगों ने जो लोग टीटी करने वाले है या जिनको टीटी से मुतालिक मालूमात चाहिए होगी मालूम करना होगा खासतोर पर उनके लिए ये वीडियो फायदे मन साबित हो सकती है और इसके इलावा टीटी के स्टूडन्स हम सब की जानिब से इकबाल सर का शुक्रिया अदा करना भी था जो काफी देरी हो गई लेकिन खेर कोई बात नहीं तो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं तस्वीर में ये इकबाल सर है इकबाल अनसारी ये असिस्टन टीचर है जिला परिशत परवनी के और टीटी टैट सीटेट कॉलिफाइड है इन्होंने जो है दो हजार एक्कीस में तैयारी करवाई है हम स्टूडन्स की टीटी स्टूडन्स की अब उन्होंने किस तरह तैयारी करवाई थी क्या-क्या किये थे किस तरह से अरेंजमेंट किये थे वो इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ आप लोगों को चलिए स्टार्ट करते हैं ये जो वीडियो है एक्चुली ये सर की रिपोर्ट का ही नमूना है एक हिसाब से मतलब सर ने जो है टीटी की तैयारी करवाए थे तो लास्ट में जब हो गएते दोनों फेस तो रिपोर्ट उन्होंने तैयार कीती बाकाइदा तो उनकी रिपोर्ट का ये चन नमूना मैं बत आने वाली हों आप लोगों को तो ये रिपोर्ट यहां से स्टार्ट होती है तज्जियाती रिपोर्ट मिशन टीटी सर जो है कॉन्वीनियर थे है मतलब सौरी ऑनलाइन क्लास हुई थी बाकाइदा हमारी दो फेज में किये थे और यह जितना भी अरेंजमेंट हुआ था यह आइटा की तरफ से था और इंडिया आइडियल टीचर असोसियेशन माराश्रा यह मतलब सारे टीचर्स मतलब आइटा के जितने भी टीचर्स हैं सब की सब मतलब शामिल थे पेश पेश थे बाकाइदा हमारा फ्री ऑनलाइन ले गया है यहां बताया गया है कि इस तरह से ओनलाइन गाइडेंस सेशन वगेरा लिये गए थे एक सेकेंड देखें यहां दिया गया है टीटी के टू फेस हुए थे स्टार्ट किये गए थे ग्यारा सेप्टेंबर से और टाइमिंग भी सेशन जो थे ना क्लास के वह एंड हुए थे 11 सेप्टेंबर 2021 यह मतलब फंक्शन वाला सेशन रखा गया था जिसमें गैस्ट वागेरा शामिल थे अबदुलरहीम शेक साहब नेशनल प्रेसिडेंट थे है आइटा के और दूसरे है शाहिद लतीफ साहब चीफ एडिटर है इनकलाब के और मिस्टर मुक्तार एमद यह जो है नेशनल वाइस प्रेसिडेंट है आइटा के मतलब यह सारे गैस्ट ओनलाइन सेशन में शामिल थे ठीक है और कॉन्वेनर थे हमारे इकबाल अनसारी सर्थ यहां बताया गया है कि मतलब 14 अगस्ट को जो है मीटिंग मुनकित की गई थी कि मतलब टीटी स्टूडन्स के लिए ओनलाइन क्लास का एत्माम करना है एक सेकेंड ओनलाइन क्लास का एत्माम करना है और उर्दू मीडिया में मवात तलबा की मालूमात की कमी को दूर करना है इस तरह से मतलब प्लानिंग की गई थी किस तरह से क्या करना है उन में होसला अवजाई पैदा करना है वगेरा वगेरा जो है ये सब तै किया गया था 12 अगसे 6 सितंबर मुफ्त ओनलाइन क्लास का काम्याब इनकाद अमल में आया इस तरह से मतलब प्लानिंग की गई थी चलिए जल्दी जल्दी आगे बढ़ते हैं ये जो है आईटा के खास दिम्हेदारान अफराद है यहां ये ये हमारे इकबाल सर है यहां पर बाकी सब सर है आईटा के खास यहां पर इन्होंने रिपोर्ट में बताया है बाकाईदा मतलब इनकी रिपोर्ट इतनी अच्छी है तारिफ के काबिल है के मतलब इन्होंने बाकाईदा सबूत के साथ बहुत अच्छी तरह से इन्होंने जो है रिपोर्ट तैयार कीती यह जितनी भी मैं आपको बता रही हूं इमेज सब उनकी ही रिपोर्ट का नमूना है इसमें बताया गया है कि रियासत के मुक्तलिफ अगबारात के जरीए इस मुहीम के आगास की तश्हीर की गई ही मतलब अगबारात के जरीए लोगों को इन्फॉर्म किया गया बाकाइदा यहां पर सर जो है शुक्रियादा किये है बाकाइदा से जो मुहीम चलाई गई तो यह आइटा के जो टीचर से उनका शुक्रियादा किये है आल इंडिया आइडियल टीचर असोसियेशन जिला परबनी के सभी अराकिन और इंडिया आइडियल टीचर असोसियेशन यूनिट परबनी के सभी अराकिन इसके लावा पात्री के सभी अराकिन जिलाई यूनिट के सभी अराकिन सबका सर ने जो है शुक्रियादा किये है यहां बताया गया है इस मुहीम के तहट लड़के लड़कियों का अलग-अलग ग्रूप तैयार किया गया है तैयार किया गया था बाकाइदा से जो के काफी काम्याब रहा है काफी तलबा इसमें पेश-पेश थे देखें यहां दिया गया है छे लड़कों के छे लड़कियों के दस इस तरह से 16 ग्रूप तैयार किये गए थे रियास्त से कुल 4000 तलवा शामिल थे और इस्तफादा हासिल किये बाकाइदा ये जो है अप लोगों को क्योंकि मैंने सर के रिपोर्ट की कॉपी की है तो ये टाइम टेबल है हमारा उस वक्त जो सर ने टाइम टेबल तैयार किये थे और गुरूप में भेजे थे तो ये उसकी कॉपी है बाकाइदा टाइम टेबल भी तैयार किया गया था फर्स्ट फेस का सेकेंड फेस का ये इन्वीटिशन कार्ड है और यहां यह जो नमुना आप देख रहें स्क्रीन पर यह जो है वाल पेपर की तरह हम बोल सकते हैं कि मतलब जब जब क्लास रखी जाती थी तो सर जो है ग्रूप में हमें सेंड कर दिया करते थे कि मतलब इस तरह से एक सेकेंड ठीक है यह यह जो है शॉरी एक सेकेंड ठीक है ठीक है यह वासीम सर है इन्होंने इंगलिश की क्लास ली थी इनका नाम भी वासीम है um अउसीम पटेल सर इन्होंने साइकोलोजी पढ़ाया था यह इक वाल सर है इन्होंने उर्दू भी on ररिया थे लैक्चर अगेला ली ने ते यह सर है यह है यह साइंस पढ़ाया थे तो इस तरह से मतलब एक ही दिन सब नहीं अलग-अलग दिन रोजाना एक क्लास बाकाइदा रखी जाती थी और इस तरह से सर जो है वाल पेपर रख दिया करते थे गुरूप में टाइमिंग वगेरा सब बता दिया करते थे और इस तरह से जूम पर जूम की लिंक बेज़ते थे जिस वर क्लास होती थी और वो फुल हो जाती थी तो यूटूब पर हम लोग जो है स्टूरंट जॉइन हो जाते थे यह क्लास की तस्वीर है कि मतलब क्लास होती थी इस तरह से जूम क्लास रोजाना वक्स से पहले जी यह मतलब रिपोर्ट में सर ने बताये थे कि जूम क्लास जो है वक्स से पहले जो है फुल हो जाती थी उसके बास जो है यूटूब पर जॉइन हो जाया करते थे यहाँ पर इस मुहीम के आगस पर आयटा महराश्टर यूटूब चैनल के सब्सक्राइबर की तादाद दी गई है 3,160 थी जो आज इस मुहीम की कामियाबी की वज़े से तादाद में बाकाइदा इजाफा हुआ है 5,680 यहाँ 12 अगस से 6 सितंबर के दर्मिया कुल 21 सेशन हुए है जिसमें जूम पर 11 लाइफ सेशन में 5,500 मुस्तक्बिल के असातेजा ने शिरकत करके इस्तफादा हासिल किया है यूटूब पर भी जो है जॉइन हुए है मतलब मुक्तसरन हम यह कह सकते हैं कितनी मतलब ज्यादा तादाद में जो है इस्टूरंट्स शामिल हुए है और फाइदा हासिल किये है यह जो है टेस्ट मतलब क्लास ली जाती थी लेक्चर वगरा होते थे और फिर बाद में जो है इस तरह से टेस्ट सिरीज रखी जाती थी टेस्ट होते थे इस तरह से यह भी टेस्ट का ही नमूना है बाकाइदा टेस्ट होता था इस तरह से कोशन दिया जाता था और इस तरह से ऑप्शन वगेरा होता था बहुत हम लोग ने काफी एंजोई भी किये बहुत अच्छा लगा हमें और ये हैं महाराश्र के सभी 36 अदला तक इस मुहीम ने रसाही हासिल करने में काम्याब हासिल की देखे सार ने कितनी अच्छी रिपोर् ऑशन प्सकती थी गई एइए अजलाखी और कॉनृटिटी दी गई है कि मतलब कितना कितना मतलब शामिल हुए सब 36 चाम्याब हासिल की मतलब कितनी कॉन्टिटी में जो है काम्याबी हासिल कि ए इस्टूडγά्य शरीक हुए बाकायदा बताया गया है आगे बढ़ते हैं यह कुछ certificates के नमूने बता रही हूं मैं कि मतलब जब जो function रखा गया था session रखा गया था ending में तो जो जो मतलब teachers ने lecture दिये थे तो उनको जो है इस तरह से online certificate जो है दिया गया था यह वसीम सर का certificate है जिन्होंने English पढ़ाये थे और यह इर्शाद सर यह भी इन्होंने भी English पढ़ाये थे हमें English lecture लिये थे उन्होंने टीटी की ठीक है इस तरह से इस तरह से यह जो है गैस है मेमान है मिस्टर शाहिद लतीफ साथ चीफ एडिटर है डेली इंकलाब के यह भी इन्हें यह भी मतलब शामिल थे और इन्होंने जो है इकबाल सर की होसला अवजाई की थी उनके रिपोर्ट की बहुत सारी तारिफ की थी जो के वाकई में काबिले तारिफ है इकबाल सर ने बहुत मैनत किये है हम सब के पीछे और यह है मिस्टर अब्दुलरहीम साहब यह नैशनल प्रेसिडेंट है आइटा के इन्होंने भी बहुत अच्छी स्विच दीती और सर की रिपोर्ट के बारे में और बहुत सारी बाते इन्होंने बताये थे यह सारे मेमान खुसूसी है जो के शामिल थे उस दिन तो इस तरह से मतलब मैं जो है सर की रिपोर्ट का थोड़ा बहुत नमूना आप लोगों को बताई हूं शो की हूं कि मतलब जो मतलब टीटी की तैयारी करने वाले है तो वो भी देख सकते है कि किस तरह से जो है इकबाल सर ने हमारी तैयारियां करवाई थी बाकाइदा उनका जो टेलिग्राम का गुरूप है वो गुरूप आप लोग जॉइन कर लेना बैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक लावा यह एजुकेशन टूब जो है यह उनका यूटूब पर उनका चैनल है यूटूब पर उनका चैनल है तो आप लोग सब्सक्राइब कर लेना सर हर मतलब अब टैट के मुतालिक, C TET के मुतालिक जो है अपडेट देते रहते हैं, ग्रूप में भी भेजते रहते हैं, तो काफी आप लोग मालूमात आप लोगों को मिलेगी, आपको फायदा उठा सकते हैं. और इस तरह से सर का भी हम सभी स्टूडन्ट की तरफ से सर को बहुत सारा थैंक्यू शुक्रिया शर ने बहुत मेहनत किये है और आइटा के सभी टीचर्ज को भी बहुत सारा हम सब स्टूडन्स की तरफ से बहुत बहुत शुक्रिया और इकबाल सर के लिए हम इस्टूरेंट की तरफ से दुआ रहेगी कि वो इसी तरह मतलब खिदमत अंजाम दे और दिन दुगनी चोगनी तरक्की करें उनकी रोजी में अल्ला तला डेर सारा इजाफा करें और वो हमारे लिए इसी तरह खिदमत अ करें लेकिन जैसा करना चाहिए अभी क्लास है नहीं के सब स्टूरेंट मिलके कुछ अरेंजमेंट करें कुछ प्रोग्राम किया जाए वो मुम्किन नहीं लेकिन ये मेरी छोटी सी कोशिश है उमीद करती हूं पसंद आई होगी और इस तरह से सभी स्टूरेंट्स आप लो करने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया और इंशाललत आला नेक्स मेरी वीडियो सीटेट के तालुक से होगी तो अगर आप लोग कुछ देखना चाहते हैं आप लोग देखना चाहते हैं या बताना चाहते हैं या जो भी है जरूर कमेंट करना और मेरी इस तरह वीडियो देखने के लिए लाइक करें सबस्क्राइब करें शेर करें शुक्रिया लाफिस